असलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर लियसगर है और आज की इस विडियो में हम अनाउंस करने जा रहे हैं और स्टूडन की बहुत बहुत जादा रिक्वेस्ट पर रिजिस्ट्रेशन स्टार्ट इन गुरूप 9 और एकेट 2022 MDKate और EKate 2022 के group 9 की registration का अगास किया है बहुत सारे student की request पर याद रहे कल group 8 की registration जो हो चुकी है अब जो student registration करवाना चाहते हैं वो group 9 में registration करवा सकते हैं और इसके लिए भी registration की date हमने बहुत short रखिये क्योंकि बहुत सारे student जो है वो waiting में हैं और 20 फरवरी से पहले पहले अपनी registration इस group में मुकमल करवा सकते हैं fee structure जो है अगर आप इस group में physics, MDKate या EKate की मुकमल त्यारी करना चाहते हैं तो आपने सिर्फ एक मरतबा 1200 रुपी fee जो है वो submit करवानी है और अगर आप chemistry के complete course की त्यारी करना चाहते हैं तो आपने सिर्फ एक मरतबा 1200 रुपी fee submit करवानी है और अगर आप biology की complete course की त्यारी करना चाहते हैं तो आपने सिर्फ एक मरतबा 1200 रुपी fee submit करवानी है और अगर आप physics, chemistry, bio तीनों ग्रुप में registration करवाते हैं तो आपके पास English के lectures और English के तमाम online test भी आपके लिए free हैं और logical reasoning questions के lectures और इनके तमाम online test भी आपके लिए free हैं और आपने सिर्फ एक मरतबा 3500 रुपी fee submit करवानी है for complete MDGate course इन पांचों subject के लिए याद रहे इस ग्रुप में registration के लिए जब आप registration करवाएंगे तो 39, 50-50 MCQ के online test की जो तादात है वो 39 जो है वो topic wise जो है आपको time table के accordingly वो test conduct के जाएंगे और साथी साथ इसमें याद रहे हमने जो एक announcement की थी ना ये इस group के लिए भी valid है 50 online revision test होंगे at the end of course at the end of course आपके 50 revision test भी इसमें जो है वो शामिल है fee transfer करने का जो तरीका है मैं आपके सामने एक बार फिर recall करवा दूँ के easy price account है याद रखिएगा अलियजगर के नाम से है पहला account और अगर इसकी limit full है तो आप second account annum के नाम से उसमें fee submit करवा सकते हैं अगर इसकी limit full हो जाती है तो खुरम सिदीग और इसी तरह के से मौहमद सिदीग account यह तमाम sequence wise आपने fee submit करवानी है और क्योंके इसमें इनकी limits बहुत कम होती है तो अक्सर बच्छों के message आते हैं सर इसकी limit full हो गई है इसकी limit full हो गई है तो मैंने आपको order पहले से बता दिया है और सीदे के से jazz cash के थूर जो submit करवाना चाते हैं तो aliasgar के नाम से यह account है अगर इसकी limit पूरी शो हो रही है तो आप मौहमद सिदीग के account से जो हो fee submit करवा सकते हैं अगर दोनों की limit पूरी शो हो रही है तो आप हमारे whatsapp official number पर group admin को message कर सकते हैं तो आपकी रहनुमाई कर सकते हैं किस तरह ही submit हो सकती है और जो student bank के थूर सब्मिट करवाना चाहते है तो bank alhabib जो है वो bank का नाम है account number आपके सामने है account title aliasgar के नाम से है और वो student जो पाकिस्तान से बाहर रहे के especially saudiya, UAE और पिछला जो group हमारा 8th house में Canada से रहने वाले पाकिस्तानी student है लेकिन जो Canada में रहते हैं वो भी online हमारे group से registration कर रहे हैं तो पाकिस्तान से बाहर रहने वाले student जो online preparation करना चाहते हैं उनको fee transfer के लिए IBM number की जरुवत परती है तो इसी account का IBM number है इसके through fee submit हो सकती है fee submit करने के बाद fee की pick जिसमें transaction ID होती है जो proof होता है कि वो fee सिर्फ आपने send किया transaction ID के code होता है fee के साथ तो जैसे ही आप fee submit करेंगे तो आपको एक message आ जाता है जिसमें transaction ID होती है तो वो transaction ID वाला message का screenshot या उसकी pick आपने हमारे WhatsApp official number पर आपने send करना है तो 24 गंटे के अंदर आपको इस group के अंदर add कर जाएगा और अगर किसी भी वजह से 24 गंटे से ज़्यादा duration हो गया और अगर आपको add ना किया जाए तो आप Instagram ID अलियाजगरसिदीग के नाम से है अपना नाम अपना WhatsApp नंबर और अपनी फी ट्रांसफर की pick यह है मुझे inbox में यहाँ send कर दें ताकि मैं आपको जल से जल उस group के अंदर add करवा सकू अब वो student जो बिल्कुल new है उनको थोड़ा सा मैं idea दे दू कि इस group में registration से फाइदा क्या होगा separate group of boys and girls boys or girls का WhatsApp group बिल्कुल separate होगा duration of course 5 months क्योंकि आप हमारा duration ही इतना है पांच महीनों के बाद आपका final MDK होगा वनना है जो दूसरे group है उसमें duration तक्रीपन 7 months तक है तो पास महीनों के अंदर अंदर जाकर आपका MDK का course मुकमल होगा क्योंकि इसके बाद तो final test है lecture will be recorded form which can be viewed at your suitable timing within a week आप एक हफ़ते के अंदर अंदर आपको lectures के links प्रोवाइड की जाते हैं एक हफ़ते के अंदर अंदर आपने lectures मुकमल करने होंगे पर बात में वह लिंक काम ना करें तो आप हमें ना कहिएगा Federal Board और SIN Board जो है वो दोनु कोर्स मुकमल करवाया जाएगा स्टार्टिंग में basic lecture बेस्ते हैं तो फिर Federal Board के बहुत सारे lectures हमें जो है वो इन प्रोसेस रिकॉर्डिंग के प्रोसेस में शामिल है और तू ओन लाइन MCQ test of 50 MCQ within a week एक हफ़ते में 50-50 MCQ के दो online test होंगे क्योंकि आपको 39 जो हैं वो 50-50 MCQ के online test आपने देने हैं समझ रहे तो वो करने हैं और इसके बाद जो है वो 50 revision test अलग है Special lectures on how to solve MCQ and numericals without calculator इस बार जो है वो बाकादा special हम बहुत सारे lectures की series हम record करेंगे जिसमें numericals और MCQ उसको बगए calculator के किस technique के जरिये solve के जाता है उस पर होंगे Special lectures on past paper questions, Special lectures on career guidance, Special lectures on exam tips and technique और इसके लावा during the preparation आपको कोई भी MCQ कोई भी numerical अगर solution में problem हो रहा हो तो आप हमारा facebook group जो के YouTube channel Sinboard Teaching के नाम से है, यहां 29,000 से जादा student जो है वो available है, आप एक एक करके वो MCQ या numerical पॉस्ट कर सकते हैं, ताकि student आपकी जो हो मदद कर सके हैं, याद रहे हैं, वहाँ daily basis for secro की तादाद में MCQ student वहाँ आपस में discussion कर रहे होते हैं, तो आप भी उस discussion का हिस्सा बन सकते ह हैं, thank you very much, तो याद रहे कि registration की जो last date है, वो 20 February है, इससे पहले-पहले अपनी registration जो है वो इस group के लिए मुकमल कर ले, thank you very much, Allah Hafiz